हेलो गाइस, मैं आशीष, स्वागत है आपका GARHWALI PANDA चैनल में। आज के लेक्चर में हम बनाएंगे terrazzo flooring को। इससे पहले हमने बनाई थी ब्रिक flooring, आज हम बनाएंगे terrazzo flooring. तो गाइस स्टार्ट करते हैं terrazzo flooring. इसमें भी गाइस सबसे पहले हमें यहाँ पे वॉल के साथ फाउंडेशन दिखानी होगी, वो भी रैंडमली, कि हमें कोई स्पेशल मेजरमेंट नहीं लेनी है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है वो flooring का मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। ठीक है, फिर यहाँ पे आएगा आपका कंटिन्यू का साइन, फिर यहाँ पे आपका कंटिन्यू का साइन, देन आपको पता है पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव, फिर यहाँ से आप वन या टू कुछ भी ले सकते हैं नीचे, फिर यहाँ से पॉइंट फाइव, यहाँ से पॉइंट फाइव, देन फिर यहाँ से आएगी लाइन, यहाँ से भी आएगी, और यहाँ पे हम लगा देंगे कंटिन्यू का सिंबल। ठीक है, अब गाइस सबसे पहले इसमें आएगा ग्राउंड लेवल आपका, जिसके ऊपर आपकी आएगी कॉम्पैक्ट अर्थ। जैसा आपको पता है कॉम्पैक्ट अर्थ मैंने आपको बताई थी गाइस कि हम लेंगे वन सेंटीमीटर यानी हंड्रेड एम एम का, फिर सैंड फिलिंग लेंगे पंद्रह एम एम की। ठीक है गाइस, तो सबसे पहले इन दोनों को हम लेते हैं। ये आएगी हमारी कॉम्पैक्ट अर्थ, ये आएगी हमारी सैंड फिलिंग, देन हमारी पॉइंट एट का मैंने आपको बताया था कंक्रीट फिलिंग आएगी। ठीक है, या लाइम कंक्रीट या सीमेंट कंक्रीट। ठीक है गाइस, बट ब्रिक के अलावा सब में आप सीमेंट कंक्रीट लगा सकते हैं। फिर यहाँ पे हम पॉइंट फाइव, तो गाइस जो आपके terrazzo flooring होती है बहुत पतली होती है पॉइंट फाइव की, तो मैं इसको पॉइंट फाइव ही रखूँगा। और यहाँ पे जो आपका आएगा डीपीसी आएगा इसके लेवल पे। फिर गाइस हम यहाँ पे कंटिन्यू का सिंबल लगाएंगे। फिर गाइस यहाँ पे हम कंटिन्यू का सिंबल लगाने के बाद यहाँ पे हम दिखा देंगे प्लिंथ लेवल। ठीक है गाइस, यहाँ पे लिख देंगे हम प्लिंथ लेवल और यहाँ पे कर देंगे हम ground level. Guys terrazzo flooring में भी मैं आपको दिखाऊंगा ग्राउंड पे। पहले मैं आपको बता देता हूँ कि terrazzo flooring में आपको मार्बल की छोटी छोटी चिप्स आपको दिखेंगी, जो कि दिखने में आपको कंक्रीट की तरह ही लगेंगी, बट इसकी चिपें छोटी होती है कंक्रीट से, काफ़ी ज़्यादा छोटी होती है ट्रेजो की चिपें। मैं आपको दिखाऊंगा अभी। इस तरीके से यहाँ पे हम छोटी छोटी चिप्स बनाएंगे पहले ट्रेजो की, और फिर इसको डॉटेड से शो करेंगे। ठीक है गाइस, ये तो हमारा है, इसको लिख देंगे हम twenty five M M thick terrazzo flooring.
ठीक है गाइस। और गाइस इसमें भी जो रेशियो यूज़ होता है वो आप यूज़ कर सकते हो वन रेशियो थ्री रेशियो सिक्स का, यानी वन आपने इसमें यूज़ किया वाइट सीमेंट, वाइट सीमेंट, इसमें सैंड की जगह आप यूज़ कर सकते हो वाइट पाउडर प्लस मार्बल चिप्स। ठीक है गाइस, यहाँ पे आपके आएगी कंक्रीटिंग, जो उसको बेस देगी, हार्ड बेस देगी। कंक्रीट के जो ट्रायंगल होते हैं वो ट्रेजो से थोड़ा बड़े होते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपकी कॉम्पैक्ट अर्थ आएगी, जैसे मैंने आपको बताया था, जिसको हम दुरमुट से या पनर से यहाँ पे मिट्टी को कूटते हैं, जिसको हम इंग्लिश में आप कहते हैं कॉम्पैक्टेड। तो कॉम्पैक्शन करना पड़ता है यहाँ पे मिट्टी का, ताकि मिट्टी यहाँ पे टाइट रहे। ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे hundred M M thick compact earth. ठीक है गाइस, और ये लिखेंगे hundred one fifty M M thick sand filling, और यहाँ पे लिखेंगे गाइस हम eighty M M thick cement concrete. ठीक है गाइस, यहाँ पे सैंड फिलिंग को आपको पता है ऐसे दिखाना पड़ता है सैंड फिलिंग को। ठीक है, यहाँ पे हम दिखा देंगे हैचिंग वॉल की।
यहाँ पे हम दिखा देंगे हमारे DPC 25 mm thick DPC with one ratio dead ratio तीन with two coat hot bitumen, जो कि हमने पहले नहीं लिखा था, with two coat hot bitumen. Guys मैंने आपको बताया था कि डीपीसी इसलिए होती है ताकि जो ग्राउंड लेवल के नीचे मिट्टी होती है उससे नमी वॉल के थ्रू ऊपर चढ़ती है, तो डीपीसी से ऊपर जाने से रोक लेती है और ये और अच्छे से काम कर सके डीपीसी, इसलिए उसके ऊपर दो लेयर आप क्या लगाते हो, हॉट बिटुमिन, यानी गर्म किए हुए बिटुमिन को पेंट की तरह इसके ऊपर लगाते हो। ये आपका है ग्राउंड लेवल, ठीक है गाइस, जिसका सिंबल होता है ऐसे, ठीक है। इस तरीके से गाइस आपकी Terrazzo Flooring है। ये है आपका terrazzo flooring, all dimension in M M, scale one ratio ten हम इसमें यूज़ कर रहे हैं। और गाइस मैंने आपको बताया ना कि ये वाली जो आपकी हाइट है ये आप कितनी भी ले सकते हैं, सिक्स हंड्रेड से थ्री हंड्रेड के बीच। जैसे अभी मैं यहाँ पे नाप के देखूँगा तो जो मेरी पूरी की पूरी फिलिंग आई है वो आई है मेरी करीब करीब फोर्टी के अंदर, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ इसको फोर्टी, वैसे ये आई है थर्टी एट के अंदर, तो हम इसको फोर्टी भी लिख सकते हैं, दो एम एम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फोर्टी एम एम हम इसको यहाँ पे दिखा सकते हैं, ठीक है गाइस।
इस तरीके से गाइस आपकी Terrazzo Flooring होती है, जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। ये छोटी छोटी चिप्स होती हैं जैसे आपको दिख रही है। इस तरीके से आपके Terrazzo Flooring होती है जो आपके घरों में यूज़ होती है।
इस तरीके से गाइस Terrazzo Flooring है आपकी, आपको इसमें दिख रही होंगी अलग-अलग कलर की चिप्स, इसमें कुछ वाइट होती हैं, कुछ ब्लैक्स होती हैं, इस तरीके से चिप्स होती हैं छोटी-छोटी, इसको Terrazzo Flooring कहते हैं। ये थिकनेस में बहुत पतली होती है, इसलिए गाइस क्योंकि थिकनेस में बहुत पतली होती है इसीलिए मैंने इसको यहाँ पर ट्वेंटी फाइव दिखाया। तो आप अच्छे से समझ गए होंगे कि Terrazzo Flooring आपकी दिखने में कैसी होती है। तो ये होती है Terrazzo Flooring आपके दिखने में, ठीक है। तो गाइस इस तरीके से हमारी Terrazzo Flooring कंप्लीट हुई। आज का लेक्चर आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Okay guys, thank you.